सो हेलो ब्रूनो, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि board exam में copy को कैसे भरें, ठीक है ना। तो आपका एग्जाम 16 तारीख से है, तो कैसे फिल करना है। और एक बात मैं बता दूं कि जैसे जैसे मैं बता रहा हूं, जो स्टेप बताऊंगा ना, सेम वही स्टेप फॉलो करना। आपको मैं गारंटी ले रहा हूं पूरा का पूरा नंबर आपको मिलेगा, एक भी आपका नंबर नहीं कट होगा। क्लियर? अब देख लीजिए इस प्रकार से आपका पेपर का जो फ्रंट पेज है, जो copy का फ्रंट पेज है, जो सबसे पहला पेज होता है, वो कुछ इस प्रकार से मिलता है। किस प्रकार से रोल नंबर लिखना है, किस प्रकार से क्या, कहाँ पे कितना लिखना है। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बहुत कम टाइम में बहुत कुछ बताने वाला हूँ। देखिए इंटरमीडिएट के लिए रहेगा, अच्छे से रहेगा पेपर, जैसे आपको मिलेगा copy. बस आपको क्या करना है, पहले ये सब फिल कराएंगे जब, तब करना, पहली बात तो। दूसरी बात, हर एक पेज पर रोल नंबर आपको लिखना है, हर एक पेज पर रोल नंबर लिखना है, ठीक है ना। समझ आई बात ना, क्यों लिखना है? क्योंकि अगर आपका एक पेज फट भी गया तब भी कोई दिक्कत नहीं है, तो वो जैसे ही मिलेगा आपका पेज, तो क्या उस पर रोल नंबर लिखा रहेगा, तो उसका भी नंबर ऐड कर दिया जाएगा। चलो अब बताता हूँ। देखिए परीक्षा, देखिए इसमें लिखा है परीक्षार्थी सभी प्रविष्टियां शुद्ध एवं स्पष्ट रूप से लिखे, मतलब कहीं कट पिट नहीं करना है, ये चीज इसमें कहा गया है। क्लियर समझ आ गया ना। इसमें है परीक्षार्थी, ये हो गया ना, परीक्षार्थी का अनुक्रमांक, जैसे चार जीरो तीन आठ नौ छः, ऐसे भर देना। फिर इसको कहा रहा है कि इसमें अंकों में लिखने के लिए लिख दिए। अब देखिए शब्दों में चार है तो यहाँ पर कितना लिख देंगे, चार लिखेंगे। क्या लिखेंगे, चार। ये क्या है, शून्य, ये लिख देना शून्य। क्लियर जी, चार शून्य तीन, ये तीन हो गए। ये कितना है, आठ, फिर इसके बाद नौ, इसके बाद छः, ठीक है ना। इस प्रकार से आपको copy में भरना है, और हो सके तो थोड़ा एक एक कामा ऐसे लगा देंगे ना, तब भी ठीक रहेगा। ये देखो लगा सकते हैं, अगर नहीं लगाने का मन है मत लगाओ, कोई दिक्कत नहीं है। ये बात क्लियर हो गया ना। इस प्रकार से शब्दों में और अंकों में अपना रोल नंबर पहले लिख लेंगे। फिर विषय, विषय जैसे आपका क्या है, सामान्य हिंदी लिख देना ऐसे, सामान्य, सामान्य हिंदी, राइटिंग से भाई लिखना एकदम अच्छे से लिख दिए। फिर लिख रहा है एक प्रश्न पत्र, प्रश्न पत्र यानी इसमें हमेशा प्रश्न पत्र में क्या डालेंगे, केवल, क्या डालेंगे, केवल प्रश्न पत्र, क्या डालेंगे, केवल प्रश्न पत्र डाल देंगे। अब देखिए यहाँ पर है प्रश्न पत्र पर अंकित संकेतांक, जो आपको प्रश्न पत्र मिलेगा यानी जो आपको क्वेश्चन मिलेगा जो, ठीक है ना, वहां पर एकदम ऊपर साइड लिखा रहेगा, जैसे 302 डी टी या इस प्रकार से कुछ भी लिखा रख सकता है, या 122 या आपके डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से रहता है। तो यहाँ पर खूब अच्छे से जैसे 122 D T ये कहाँ रहेगा? ये आपको क्वेश्चन पेपर पे मिलेगा। क्या? क्वेश्चन पेपर पे मिलेगा, तब एकदम ऊपर साइड राइट हैंड में, दाहिने साइड में एकदम ऊपर मिलेगा, ठीक है? तो आपको ये चीज भरना है, समझ आ गया ना? फिर है परीक्षा का दिन। अब कौन सा दिन हो सकता है? जैसे सोमवार है, अब मुझे नहीं पता कौन सा दिन सो, सोलह को पड़ रहा है, आप लोग बताइएगा। जैसे सोमवार है तो यहाँ पर क्या डाल देंगे? सोमवार। परीक्षा का दिन क्या हो गया? सोमवार हो गया। क्लियर हो गया नहीं इतना बात? आगे क्या है? परीक्षा तिथि, जैसे सोलह तारीख है, यहाँ डालो सोलह फरवरी है दूसरा दो हजार तेईस, परीक्षा तिथि हो गया। एवं पाली, पाली में क्या है? द्वितीय, क्या हो जाएगा? द्वितीय पाली। क्लियर, एकदम क्लियर हो गया, कोई दिक्कत नहीं ना। केंद्र का नाम, केंद्र का नाम ये होता है, अपने स्कूल का मत नाम मत लिखिएगा, एक बात नोट डाउन कर लो, जो केंद्र का नाम है यहाँ पर अपने स्कूल का नाम मत लिखना। फिर क्या लिखना है? जहां पर सेंटर आपका गया है, जहां पर आप बैठ के जिस स्कूल में एग्जाम दे रहे हैं, ये आपको प्रवेश पत्र में लिखा होगा, देख के लिख लीजिए या किसी से पूछ लेना, ठीक है ना। प्रवेश पत्र पे मिल जाएगा, प्रवेश पत्र में लिखा रहेगा। तो जैसे आपके स्कूल का नाम है Shri Vishwanath inter college, Shri Vishwanath inter college. अब ये स्कूल का नहीं, ये जहां पर आप सेंटर गया है वहां की बात कर रहा हूं, इंटर जो भी है, कलान सुल्तानपुर जैसे भी रहता है, पूरा एकदम अच्छे से नाम लिख देना, ठीक है। समझ आया बात ना? ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। तो केंद्र का नाम भी श्री विश्वनाथ इंटर कलान सुल्तानपुर, इसको राइटिंग से लिखना, ठीक है। अब देखिए एक चीज और मैं बताना चाहूंगा, ये केंद्र का नाम है यानी आपके सेंटर का नाम, जहां पर सेंटर गया है वहां का नाम लिखना। फिर देखिए इसके नीचे है, ये सब आपको नहीं करना, ये जो एग्जामिनर आएंगे ना वो खुद ही बता के अपना, हो सकता है वो खुद ही फिल कर दे। सो I hope आपको समझ में जरूर आया होगा। एक चीज और मैं बताना चाहूंगा, जो आपको क्वेश्चन पेपर जो copy रहेगा वो किस प्रकार से रहेगा, देख लो एक मिनट। देखो copy कुछ आपको इस प्रकार से मिलेगा, ठीक है ना। अब copy में एक साइड में, जिस साइड से लिखना स्टार्ट करोगे उस साइड में स्केल की सहायता से, स्केल्स की सहायता से एक बार लाइन ड्रा कर देना, ठीक है। स्केल की सहायता से एक बार नहीं दो बार, एक मिनट में बता रहा हूँ। देखो एक बार कर दिए, ठीक है। इसी के जस्ट बगल में एक छोटा सा और कर देंगे, एकदम जस्ट बगल में भी देखिए देखने में कितना रौनक बढ़ जाएगा, कितना अच्छा लगेगा। ये थोड़ा पास ज़्यादा ही हो गया, थोड़ा सा हल्का और गैप रखना, ठीक है ना। ये हल, हल्का सा और गैप रख देना, बहुत अच्छा रहेगा। एक ही साइड करना, दो साइड मत करना। क्यों मत करना? क्योंकि कहेंगे एग्जामिनर सोचेगा कि भाई ये तो पूरा copy में सिर्फ लाइन ही ड्रा किया, लिखा कहाँ पर है, इसलिए मत करना, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, करना मत। लेकिन सो I hope आपको समझ में जरूर आया होगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट करके बताना कैसा लगा वीडियो। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को एंड तक देखने के लिए।